और चीन और पाकिस्तान के बात करीश चीन कुकुर पाकिस्तान खर्रू कुकुर चीन कुकुर पाकिस्तान खर्रू कुकुर और दुनों भारत दार देखते टुकुर टुकुर ते देखे ये बात में दम है फिर खंबा कुपर गोड मत उठाबे नीचे मम है ये का बराबरी कर ही चीन पाकिस्तान मैं तो दिल्लीम कभी तो प्राथना फिकी आडिटोरियम में खड़े हो गया आप क्या हचा रहे हैं लोगों को चीन हमको आथ दिखा रहा है मैं बोला कौन चीन जिसको खुद को खुद की नहीं दिख रही है एक दो सम्दों पाँच मिलीमीटर चीनी क्या कि उतना तो हमारे लाइकमन प्राथना में खुला रखते हैं वो का बराभरी करी ताली बजाओ सांस लेना है कि यह चापा के टुरा दिल्लीम पढ़त रहा है सांसाच जी वो टुरा के चीनी टुरी संगला पर जपर हो गया अब भिहाव करके लेला निसो कर ददा पुछी स्कोने रहे इसे की तोर बहुए ददा इसे की एकर सेकेंड पीस कहा है बें इसे का नहीं ददा यह पूरा सई इसे का किसे साले गला मुंडी खतम कनिहां चालू तरियम नहीं चार दिन में उच्टूरी मर गें तुरा कठल कठल के रोए तो करदाई की रो मत बेटा मेड इन चाइनमाल ज्यादा दिन नहीं टीक है अमर सुल्तानिया जी हमारे बीच है सुहाराम जी अजगले जी स्रीमती सेखराज हर्भंज जी रामकुमार पठेल जी स्रीमती अंजिनी मनुस्तिवारी जी कांती कुमार के सर्वाने जी स्रीमती कमला देवी पाटले जी अंबेश जांगले जी संजीव बंजारे जी रहिस king kutage, मैं पद का नाम इसलएं नहीं लिया क्योंकि मेरी वेक्तियत मान्यता है कि जब आदमी का कद बड़ा होता है तो पद की कोई जरूरत नहीं होते हैं, ये सब बड़े लोग है, इसलिए पद की कोई जरूरत नहीं है, ये नाम से ही जाने जाते हैं, जब एक्जिट पोल ने बताया कि भाजपा हार रही है सब एक्जिट पोल ने कहा कि भाजपा हार रही है प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रोनिक मीडिया ने कहा कि भाजपा हार रही है सिर्फ राम भदराचारची थे जिन्हों ने कहा कि भाजबा तीनों राज्य में जीते ही किसी नहीं का था बात में मेरे से लोग पूछे कि क्यों जीत गई भाजबा मैंने का सिर्फ चार लाई मुदी झी का बेनों और भाईयों मेरे परिवार जनो और नहीं सहिबो बदलके रही वो यह अलग बात है कि इस स्लोगन को लिखने वाला मेरा बेटा है चोटा बेटा जो जिसने लिखा है आस्तोस दुबे जो राश्ट्री मीडिया प्रभारी की टीम में राश्ट्री मीडिया टीम में है और दूसरी दोलाई जिसके कारण भाचपा 36 गड़ में जीती वो है इमोश ना चाहते हैं क्यों हारे मुला बलायरी से मीटिंग में कैसे हार गई कंग्रेस में कहीं के बाते काबर पैसा खर्चा कर रहता है मैं बता जो तो फोकट वे तुम लोट ने दिस तो हार गे है इमां आउट चिंतन करें कहा जरूरत मुले बताओ क्लियर कट है तो कोई दिकत क हौद के बाते नहीं है वह करेंगे तो को आजनीती का काम नहीं बोल रहा हूं असको कहिएगा मूदी आया था उसने आपको राम राम कही है और 36 गड़ के लोग इतने emotional होते हैं कि वहां से राम राम आया एक बुज़र्ग आदमी ने राम राम किया 36 गड़ की जनता उसी की तरफ चली गई अगले बार आप भी कुछ ऐसा करिएगा राम राम वाला तो आपको ऐसा करिए कुछ ता जिस्टी क्योंकि भासा कभी संकट नहीं होती वही किसी को भासा नहीं आती इसका मजाद नहीं उडाना चाहिए लेकिन लोग अकसल बोलते रहते हैं मैं राश्टरी नेता हैं नाम नहीं लोंगा लेकिन वो भाशन देती हैं तो बोलती हैं हमारे डेश्ट में जो नर्मादा योजना है मेदम नर्मादा नहीं है नर्मदा है नर्मदा बोले वही बोल रहा है ये बोलते हम कुछ किये नहीं है किये नहीं है हमें एक नया राज बनाए तेल लगाना मेडम तेल लगाना नहीं वो तेलंगाना है तो भाशा कभी संकट नहीं होती है आसे समझनी की जुरत होती है और अगले कभी को मैं बुलाओं इसके पहले मैं कहना चाहता हूँ कि जो लड़कियां अपनी किताबों में आमीर और सल्मान के फोटो छुपाती है इसलिए कह लेते हैं कि आप लोग सह लेते हैं और अगर हम नहीं कहेंगे तो कौन कहेगा कि किसी जीत किसी हार क्यूं हुई ऐसी बात जो एक दिन हारता है वो एक दिन जीता है यह सत्य है, इसको स्कार करना चाहिए जीत हार तो लगी रहती है लेकिन ये जंता जो आपको प्यार करती है आपको मानती है ये बड़ी से बड़ी बैने और भाईयों परिवार जन हो गया, बैने और भाईयों मित्रों, आज राद बारा बजे के बाद, पांसव हजार के नोट लीगल टेंडर नहीं रहेंगे, मैं तब से आठ बजे टीवी देखना बंद कर दिया हूँ, का बोल दी ठीकाना नहीं, बैनों और भाईयों, मित्रों, आज राद बारा बजे के बाद, पती पत्नी के संबंध लीगल नहीं रहेंगे, आप अपनी पत्नी वापस करके दूसरी ले जा सकते हैं, मैं मुन्ना को बोला, मुदी का इस्कीम बढ़ी है, ट्राई कर ले, आप मुदी को नहीं जानते हैं, एक हजार के बंद किया, दो हजार का चलू किया, मैं पच्चीस साल की बंद की ले के जाओंगा, पचास हजार, पचास साल की देगा, तो मेरे को क्या पोसाएगा? संकट है अपना अपना लेकिन एक बात है अटेज़न प्लीज कुछी छणों के बाद हमारा हवाई जहाज मरियादा पुरसोत्तम स्रीराम इंटरनेशनल एरपोल्ट आयोध्या में उतरने वाला है आप अपने कमर की पट्टियां बांद रहें और धूम्र पान ना करें कौशिल्या शत्तिस गड़ की बेटी गरवयाम को शिरी नहराइन की धर्ती पे यह कहना चाहता हूं कि कौशिल्या शत्तिस गड़ की बेटी उनके बेटे राम और जहां राम ने जनम लिया वहां बाबर का क्या काम जहां राम ने जनम लिया वहां बाबर का क्या काम वर्सों का ये यक्ष्ष्प्रस्न उत्तर हमने बतवाया है और जहां राम ने जनम लिया अब मंदिर वही बनाया है हम अक्षाजवल कुम-कुम, रोली BYंधन चंदन वाले हैं। हम दुरवा हैं, बिल्वपत्र हैं। हम दूद्ध भी शक्करशाद। हम ही पंचमृत हैं। हम कपूर की आरथी हैं। हम एका दसी का वृत हैं। हरहर गंगे बंबंभु भोले वाले हैं। राम मंदिर बना लिया, अब मत्वुरा जाने वाल देया, जैजैस्त्रे राम, आई एगले कभी को बलाता हूं, जो मेरा छोटा भाई है, जैसे वीवीशन रावन का छोटा भाई था, रावन को उसी ने निप्टाया, सुग्रिव बाली का छोटा भाई था, बाली को उसी ने निप्टाया, प्रमीन महाजन, प्रमोद महाजन का छोटा भाई था, लेकिन ये मेरा सगा छोटा भाई नहीं, ये केजरिवाल का सगा छोटा भाई, जब निप्टायेगा, केजरिवाल को ही निप्टायेगा, प्रयाग राज्स आया है, हम तो आपको मिलेंगे या न मिलने जब आप इलावाद जाओगे घाट में आखरी समय में यही आपके काम आएगा इसलिए आखरी आदमी को जोरदार ताली से स्वागत करो जब आप हंडी में जाओगे तो यही आपकी डंडी उठाएगा जोरदार ताली आप बजाएं डाक्टर स्लेस कोतम बहुत बड़ी आखरी आखरी